हेलो गाइस कैसे हैं आप सबी लोग मैं पवन अरुद्रा और आपका स्वागत है आज की सांदार वीडियो में आज आपके लिएक लिएक बहुत ही सांदार वाली डीजे लाइट जो की आपको पिछे प्रफॉर्म करती भी दिख रही है जिसके नाम बहुत ही सांदार है ठ्री हेर डोटेटिंग लेजर लाइट जिसके नाम से ही पता चल जाता कि भाई आपको यह ठ्री हेर डोटेटिंग के साथ-साथ आपको लेजर एफिक्ट भी देने वाली है इस light को जो है आप अपने रोड़ दीजे सेटाप में फ्लोडे डीजे में यूज कर सकते हैं लाव स्टेज प्रोग्राम में भी यूज कर सकते हैं और अधर जो आपके devoration work है वहाँ भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं खास बात यह बात है एकशे हैं में या फिर रोड् सोमें या फिर अपने फLore डीजे में इस लाइट को अकेला ही लगा देते हैं तो आपको उआप यह दूसरी लाइट लगाने की कुई जरूरइट नहीं पड़ेगी सारी लाइट की इसमें आपको देखने को मिल कर सकते हैं आप इसमें फ्लैस भी ले सकते हैं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं और इसकी सबसे खास चीज है वो आपको देखने की मिलती है कि आपके हर एक हेड में आपका एक लेजर लाइट देखने की मिलता है जैसे कि आपको यहां पर अभी ब्लू दिखा और एक में आपको लाल दिखेगा, एक में आपका हरा दिखेगा, तो इनका इस्तिमाल आप आसानी से कर सकते हैं, इस light को आप अपने auto mode में यूज कर सकते हैं, और अपने music के साथ, यानि जैसा आपका गाना बजे, वैसे sound के साथ भी control हो जाएगी, और साथ में जो आपका इस समय के सबसे advanced सीज है, DMX से controlling, यहाँ पर आपको DMX से देखने को मिलगा है, इस DMX controller से भी अपनी जो light है, पुछी तरह से control होने वाली है, तो इस वीडियो में आपको जो है, इसकी unboxing दिखाऊंगा, आपको इसका price बताऊंगा, और साथ में इसे auto में भी चला के दिखाऊंगा कि music के साथ कैसे काम करेगी, और साथ में आपको DMX controller के साथ भी इसका connection दिखाऊंगा, और साथ में इसका क्या फेटर कौन सा controlling करेगा इस light में, वह सब आपको इस वीडियो में दिखाने वाले, चलिए वीडियो को सुरू करते हैं, गाइस यह रहा हमार आपको इस light का नाम दिखाया गया है, नाम इसका थोड़ा से unique है, क्योंकि light unique है तो इसका नाम में थोड़ा unique ही रहेगा, यहाँ पर आपको इसका नाम जो है three head laser moving head lamp, ऐसे करके आप कुछ नाम देखने को मिलता है, जो कि थोड़ा से cutting लगता है सुनने में, फिर भी इसे 18 channel का जो हमारा DMX होगा, उससे इसे कैसे control करना है, counts of header क्या काम करने वाला है, यह सब इसमें आपको दिखाया गया है, तो यहाँ पर आप इसे read करनेंगे, अच्छे से पढ़ लेंगे तब इस light को चलाए, ज्यादा बेतर रहेगा, नहीं तो अभी video में आपको एक एक करके खुदी इसकी testing दिखाऊंगा कि counts of header DMX में क्या काम करता है, यह इसका पैकिंग बहुत ही अच्छा है, और finally आप अंदर देख सकते हमारी यह light कुछ इस प्रकार से आपको रखी भी मिल जाती है box के अंदर, इस light को हम बाहर निकालते हैं, और box के अंदर आपको देखने को मि आपने वाले ही, तो सामने से हमारी जो light कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलती है, यहां पर आपको इसका टाइप LED Mini Moving Light, और इसका जो company है, specs, वैसे यहां company का website में मेंशन किया गया है www.specs.in, और यहां पर इसका जो है digital display आपको देखने को मिलता है, और इस light में आप पुरी तरह से स्वतंत्र हैं घूमने के लिए ऐसे करके, और यह चलते वक्त जो है, ऐसे तो घूमेगी ही, और साथ में यह ऐसे moment भी करेगी, जो कि बहुत ही सांदार आपको लुक देने वाली है, और सबसे खास बात आपको बता दें, आपको यहां पर जो है, यह आर अधर भी देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा बहतर दिखते हैं जब यह लाइट चलती है, वह अभी आपको टेस्टिंग में दिखाने वाले हैं, यह इसका पीछे का पैनल है, यहां पर आप देख रहे हैं, यहां पर DMX-IN, DMX-OUT, और यहां पर आपको एक प्यूमिंस देखने को मिलती है, पावर ओन हो चुका है, और आप देखें कि जैसे हमारी सार्पी लाइट अपने आपको जो है, थोड़े देर के लिए वाम करती हैं, और रेडी करती हैं, टेस्टिंग करती हैं, वैसे अपने आपकी यह भी जाच करता है, और उसके बाद आपको जो है, अपना यह चलना सुरू हो जाता है, यह फिलाल जो भी आपकी इसमें अक्षन देखने को मिलेंगे, वो आटो की रहने वाले हैं, और आटो के बाद मैं आपको इसके साउंड मोड में भी लेके दिखाता हूं कि साउंड मोड में कैसे काम करता है, और फिर यह पर आपको आटो दिख रहा है, और इसकी जो स्पीड है वो भी पांच नमबर में है, आप इसकी स्पीड को और भी ज़यदा बढ़ा सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहां पर यह जो आपको हेड दिख रहा है, इन हेड के अर जीवी फोकस हैं और इनके ज आप सामने यहां पर देखिए रेड वाला अब यह ब्लू वाला अब यह ग्रीन वाला ऐसे करके लेजर भी दिख रहे हैं और इसके जो में फोकस है वो हर एक टाइप के पिक्सल का जैसे कलर आपको देखने किसमें मिलेगा क्योंकि आर जी भी है यह हर एक कलर को बनाने में सक स्पीड कितना जो है इसका बढ़ाया सकता है यहां पर इसके मोड वाले स्विच में जाएंगे हम यहां पर साउंड मोड आ गया आटो आ गया इंटर के यहां पर हम इसकी छै नंबर आपको यह पर दिख रहा है अब हम इसको जो है बढ़ा करके साथ आठ नौ में लगाते फिर आपको इसकी स्पीड दिखाते हैं मैंने इंटर किया है चालो कर दिये लिए अब जो है यह इसका नौ नंबर की स्पीड में चालो होगा और बहुत यह तेजी के साथ आपको यह प्रफॉर्म करता हुआ दिखाई देगा यह देखिए इसकी जो स्पीड है नव नंबर वाली स्पीड है तो आप इसे 1 से लगाकर 9 नंबर तक की स्पीड में यूज कर सकते हैं यह सबसे फास्ट स्पीड है अब आपको इसकी जो है इसलोई स्पीड भी दिखाते है थोड़ा से यहां पर इसकी मोड में फिर से नॉर्मल वाली स्पीड आएगी आपके सबसे कम स्पीड है तो आपके पास सबी ऑपशन देखने को मिलती इसमें आपirmal स्पीड में और हाइज स्पीड में भी चला सकते जैसे आपकी मर्जी हो चलिए अब आपको इसके हम साउंड मोड में लेके चलते हैं कि साउंड मोड में कैसा प्रफॉर्म करेगी जैसे हम अपने म्यूजिक के साथ इसे चलाना चाहें जैसा हमारा म्यूजिक बजे वैसा प्रफॉर्म करें तो इसके लिए आपको फिर से मोड वाली जो आपको की दे कर देना है अब यह साउंड मोल में लग चुका है आप जितना साउंड करेंगे आपके म्यूजिक की इसाफ से बजेगा विससे कि आपको यहाँ पर मैं क्लैप बजाओंगे अपनी ताली बजाओंगा या फिर कुछ बोलूगा उसी हिसाफ से अपने आपको यह चेंज करेगी मैं बोलना बंद कर दूंगा यह भी बंद हो जागी यह भी देखना मैं सांथ हो जाओंगा थोड़ा से कि हालो कि वान कि टू कि ट्री कि होर पाइब शिक्स सेवेन एट नाइन टेन ऐसे करके आपको जितना भी म्यूजिक है म्यूजिक के हिसाब से आपको प्रफॉर्म करेंगी देखिए कि मुझे इसका भी फीचर बहुत अच्छा लगता है जैसे आप म्यूजिक बंद कर देंगे तो लाइट भी बंद हो जाएगी जितना आप बोलते रहेंगे आपके बोलने के साब से मैं आपको यहां पर कुछ बता रहा हूं फिर भी मेरी आवाज से यह कंट्रोल हो रहा आपको इतरह से मैं सांत हो जाओंगा फिर सांत हो जाएगा है हालो है है लाइट ओन कर तो आपको कैसा लग रहा है है यह मोंड मुझे कमेंट करके जरूर बताईए चलिए अब आपको इसको dmx से कंट्रों करके दिखाता हूं कि dmx में कैसे काम करने वाला यह रहा हमारा dmx guitar सबसे पहले आपको बता देते हैं इसका ञूए केबल मैं अपने DMX से एक आउट लेता हूँ यहां से आउट लिया और सिंपल आपको आना है अपने light में यहां पर आपको जो DMX इन वाला आपको यह socket मिल रहा है XLR का वहां पर आपको जो है अपने इस XLR को लगा देना है मात रहे चोटे से step से हमारा जो यह light है वो हमारी DMX से साथ connect हो गया क्यों आपको एक XLR लगानी पड़ी है और जो है बात आती कि अगर आपके पास और ज्यादा light है ऐसी same light और है चार, पांच, साथ, आठ जितनी भी हो तो आपको उन्हें कैसे connect करना है तो वह भी बिल्कुल सराल है जैसा आपका सारपी light और पार light में जो connection करना होता है इसका light का जो आपको DMX out देखने के मिलता है यहां से same एक XLR केबल लेना है इससे out लेना है और अपने दूसरी light में जाके in कर देना है आपका ऐसा सरी चलता रहा का उस light से दूसरी light को भी वैसे out लेके in कर देना है तो आप जितनी भी light जोलना चाहें आप जोड सकते हैं सबसे अच्छा feature है कि अगर आपका DMX बंद है तो यह अपने आपको तुरंत Auto mode में ले आती है और Auto में चलना सुरू हो जाती है यानि कि अगर आप अपने DMX से चला रहे हैं और किसी कारण से आपका DMX खराब हो गया बंद हो गया तो यह अपने आप ही Auto में आ जाएगी या यहां पर आपको एड्रेस दिख जाता है और यहां पर आपको इंटर करना है आपका पार लाइट और सार्पी लाइट जैसे यहां पर A001 दिखने लगता है आप इसको चेंज कर सकते हैं अगर आपके पास और भी जादा लाइट है जैसे A002, A003, 4, 5 ऐसे करके आप यहां DMX चलने के लिए तयार है लेकिन जैसे हम DMX को नहीं आन करेंगे तो फिर आटो में आ जाएगी आप देख सकते हैं यह आटो में आ गई है लेकिन सेटिंग पूरी DMX की है अब मैं DMX को यहां पर आउन करके दिखाता हूं तो देखना यह आटोमेटिक फिर से DMX मोल में आ ज ही 40001 वाला एड्रेस को एक्ट्यूव करना होगा यहा पर इसने अक्ट्यूव करते हैं और एकनबर पेटर को देखते हैं क्या काम करतां कर एकनबर से क्या हो रहा है यह द見て एकनबर से हमारी लाइट जो है यह यह पूरी जो है ऐसे गूल इसे गोल घूम जाती ही चकरी है स और यहां पर आते हैं इसके दो नंबर में दो नंबर में देखते हैं क्या होता है एक नंबर का जो इसमें हैड है वो इससे तो हमारा जो पीछे वाला है आपको पीछे दिख रहा है वह ऐसे कंट्रोल होगा वह से चार नंबर से हमारा यह तीसरे नंबर वाला एड कंट्रोल होगा अब यहां पर 5 नंबर जो है कोई काम नहीं करता है इस में न्यूटल है और आप आते हैं 6 नंबर में 6 नंबर जो हता है यह brightness को कंट्रोल करता है तो यहां पर हम जैसे ही इन फेडर को उठाएंगे यह देखिए यहां पर हम ने इसको डॉण किया तो इसका brightness कम हो रहा है कोई भी color अगल लगा होगा तो इसकी जो है light को आप कम ज़्यदा कर सकते इस फेडर से और यह हमारा साथ नंबर है इस फेडर को जो है हम जैसे डाउन करेंगे तो यह अपना ब्लिंग करेगी जो भी color इसमें लगा होगा और वैसे यह आठ नंबर है वो लाल रंग को दिखाता है नहीं जो हमारा red color है वो आठ नंबर से बनता है ऐसे हम डाउन कर देंगे तो हमारे color बंद हो जाएगा वैसे हमने उठाया यह देखिए यह लाल color यहां से बनता है अब इसको हम डाउन करते हैं page number 2 में जाते हैं यहां तो 9 नंबर से क्या होता है यहां पर हारा color आएगा इसमें यह देखिए हारा color 9 नंबर से बना इसको डाउन करें 10 नंबर से अब देखेंगे तो यहां पर आपको जो है नीला color बनता हुए दिखाई देगा और अब इसमें आते हैं 11 नंबर में यह पूरे हमारे आरजीवी मिक्स होकर सफेद रंग बनाते हैं यह वाइड कलर आपको यहां पर देखने को मिलता है 11 नंबर से अब आपको यहां पर 12 नंबर देखने को मिलता है इसमें देखते हैं 12 नंबर में क्या होता है आपको यहा राल वाला लेजर सुरु हो गया यह है यहाँ पर एक ही मिटो अब यहां पर आते हैं कि हे त्यारा नम्ब़ में हरा लेजर शुरू हो गया आपको साइड में वह पर दिक रहा हैं हुआ है है on staff आई और वैसे आब आते इसम नभर चाह्ट you have a large video आते रहेंगे हैं मेल में कैसे चलाएगे तो मैं को यहाँ वब स्थोड़ा सेन्हों पर देमो करके दिखा देखा देता हूं तो यहां पर मालीचिए जैसे कि मैं यहां ये क्र लाल रणक ले लिए आपके तीन हैट में आ अगया थीक है अब जो है हम पूरी इस लाइट को घुमाना चाहते हैं ऐसे करके तो देखिए एक नमबर फेटर से ऐसे करके घूमती रहेगी ऐसे करके आप जैसे कि आपका पूरड़ नहीं घूमाना केवल είक ऑघ आभ धाक को घूमाना है को ऐसे कुलिक कर देंगी अपने यह दो नमर वाले फेडर को देखिए एक आपका है घूमने रागे का पूर यह दूसरे को घूमाना है यह लिजिए तीसरे को घूमाना है यह लिजिए तीसरा भी भूमने लगा अब यहीं पर माल लो कि आपको इसे color change करना है तो लाल वाले को आउन कर देंगी घूम रहा है page नमर 2 में आजाएंगी यहां पर पर आउन करके यह लेगा, यह इसका आगे हमारा और इन लेजर के साथ और कलर भी उच करने हैं जैसे कि मैं एक नमबर पेज में जाओं और यहां पर मैं दूसरे कलर लिलू यहां पर से जमानों की यह इसको हमने रोटेट किया फिर पेज नमबर दो में आ गए और यहां पर से जो है यह देखिए कि आप अपनी साथ से कोई सभी कलर यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं अब आपको और भी डिटेल में इसके बारे में जानना है जो चैनल में कमेंट करें और हमें बताएं कि इसके और भी वीडियो लेकर आओ इस और म्यूजिक मोन में इसका टेस्टिंग दिखाया और साफ में आपको DMX से कंट्रोल करें भी इसको मैंने आपको पूरी तरह से दिखा दिया आप बात कर लेते हैं कि कि इसलाइट का प्राइज क्या है और आप इसे खरिदना चाहते हैं तो कहां से खरीज सकते हैं तो आपको बता दे कि अगर आप इसलाइट को लेना चाहते हैं तो आप अपने नजदी की मार्कट से कहीं से भी से ले सकते हैं अगर आपके नजदी की मार्कट में नहीं मिल रह लाएगी बात करें से प्राइस की वीडियो में सीटाने थोड़ा से गलत होता है तो वीडियो जो अलग समय पर सूट होरहे है आप वीडियो महाल लिए साल भर बात देख रहे है तो मझा समय आज का रुड यहाव अभिन्हें वीडियो देख रहे क्योंकि वहाँ पर बदलने का option मिल जाता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और अपने दोस्तों के पास सेर करिए और अगर आपने हमारी चैनल को पहले से सब् कर दोस्तों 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 क